मेरी जो है मंथली salary तीस हजार रुपए है। अब तीस हजार की अगर मेरी मंथली salary है, जैसे यहाँ पे मैंने तीस हजार अमाउंट सेट कर दिया, तो तीस हजार अगर मेरी मंथली salary है, उसके बाद हमें किस कितने टेन्योर के लिए home loan लेना है, तो चलिए अभी मुझे देख लेना है दस साल के लिए पहले हम देखते हैं। तो दस साल के टेन्योर के लिए हमको लोन लेना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मिल रहा है इस समय एचडीएफसी bank में वो एट पॉइंट फाइव परसेंट से रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग है। और यहाँ पे आप जो है अगर आपकी कोई पहले से ही Monthly EMI वगैरह कोई चल रही है, कोई आपने क्रेडिट कार्ड वगैरह से सामान ले रखा है जिसकी आपको ईएमआई आप पे करते हो, तो उतनी आप ईएमआई यहाँ से डाल सकते हो। अभी कोई ईएमआई नहीं चल रही तो हमने जीरो रख लिया। तो देखिएगा अगर मेरी मंथली salary तीस हजार रुपए है और मुझे दस साल के लिए home loan लेना है एट पॉइंट फाइव के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर, तो मुझे जो मैक्सिमम home loan मिलेगा वो मिलेगा दस लाख अट्ठासी हजार आठ सौ पैंतीस रुपए का, जिसकी Monthly EMI मुझे पे करनी पड़ेगी तेरह हजार पांच सौ रुपए। अब यहाँ पे हम अभी तो देखा हमने दस सालों के लिए आपको इतना मिल रहा है। अब यहाँ पे हम पंद्रह साल के लिए करते हैं, तो पंद्रह साल के लिए देखिए आप आपको जो मैक्सिमम home loan मिलेगा वो मिलेगा तेरह लाख सत्तर हजार नौ सौ इक्कीस रुपए, जिसका Monthly EMI तेरह हजार पांच सौ बनेगा। अब यहाँ पे हम टेन्योर को और बढ़ाते हैं, अगर पंद्रह की बजाय आपको बीस साल के लिए लेना है तो आप यहाँ पे पंद्रह लाख पचपन हजार छह सौ सोलह रुपए तक का जो है यहाँ से मैक्सिमम home loan लेने के लिए एलिजिबल माने जाओगे अगर आपकी मंथली salary तीस हजार रुपए है। अब यहाँ पे अगर आपको पच्चीस साल के लिए लेना है तो आप सोलह लाख छिहत्तर हजार का ले सकते हो। तीस साल जो कि मैक्सिमम होता है तो आप सत्रह लाख पचपन हजार का जो है मैक्सिमम लोन यहाँ से ले सकते हो। इस तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे अपना home loan का एलिजिबिलिटी आप कैलकुलेट कर सकते हो। आपकी जितनी भी ग्रॉस monthly income है वो आप यहाँ पे डालिएगा, बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार, पचास हजार। फिर जितने भी टेन्योर के लिए आपको लोन लेना है, मान लीजिए दस साल के लिए लेना है, बीस साल के लिए लेना, तीस साल के लिए लेना, तो आप टेन्योर डाल सकते हो। इंटरेस्ट रेट वगैरह जो चल रहा होगा यहाँ पे डाल सकते हो। और यहाँ पे अगर आपकी मान लीजिए कोई ईएमआई चली, अभी मान लीजिए मेरी तीस हजार रुपए मेरी मंथली salary है, मुझे पंद्रह साल के लिए लोन लेना है, अब मेरी इसमें जो है यहाँ पे तीन हजार रुपए की एक Monthly EMI चल रही है। तो अगर मेरी देखिए तीन हजार रुपए मैं Monthly EMI डालता हूँ तो अब मैं जो home loan लेने के लिए मैक्सिमम एलिजिबल होऊंगा वो होगा दस लाख छाछठ हजार का। और अगर मेरी Monthly EMI नहीं चल रही होगी तो मैं लोन ले सकता हूं तेरह लाख सत्तर हजार रुपए का। इस तरीके से आप डिटेल्स अपना एलिजिबिलिटी जो है कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये तो रहा कि अभी आप जो है home loan का एलिजिबिलिटी कैलकुलेट कैसे कर सकते हो, तो उसके बारे में बता दिया। अब हम।